यूनिवर्सिटी ने 25 तारीख को काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिस आज जो है अपनी Official Website पे डाले हैं। हर बार की तरह शाम को 8 बजे हमने सब कुछ डिस्कस कर लिया है। अगर फ्यूचर में कभी भी आपका कोई डाउट रहता है तो 8 बजे live session ज्वाइन कर लेना और अपना सवाल पूछ लेना। यहाँ पे ये नोटिस जो बैक पेपर वाला है, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस कर लिया था। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस नोटिस के बारे में जो कि है private form को लेकर। तो इसमें भी, ये भी वैसे हमने लाइव सेशन में डिस्कस कर लिया, लेकिन इसमें थोड़ा सा आपको बता दें कि बी ए बी कॉम और एम ए एम कॉम मतलब private form जो इनके चलने थे, दिसंबर के पहले सप्ताह में चलने थे, उनके लिए नोटिस है ये। इन्होंने बोला कि 26 तारीख से फॉर्म भरवाना शुरू कर देंगे और 25 दिसंबर अंतिम तिथि होगी फॉर्म को भरने की। भरा हुआ फॉर्म 27 दिसंबर तक आपको कॉलेज में जमा करना है। कॉलेज में जितने 27 तारीख तक फॉर्म कॉलेज में जमा हो जाएंगे उनको 28 तारीख तक कॉलेज फॉरवर्ड कर देगा। अगर आप 28 तारीख के बाद या फिर 28 तारीख को कॉलेज में जाओगे अपना फॉर्म जमा करने, ना कि 25 तारीख को, ना कि 27 तारीख को, तो आपको यूनिवर्सिटी जाने के लिए कॉलेज बोल सकता है, ठीक है। तो ये भाई अपडेट है, इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो इसके लिए जो इससे पहले मतलब सेकंड लास्ट जो नोटिस है इसमें रूल लिखे हुए हैं, आप रूल को पढ़ सकते हो कि इसमें क्या कैसे बता रखा है, क्या पैटर्न है। हम रूल को नहीं पढ़ेंगे, हमने लाइव सेशन में थोड़ा बहुत डिस्कस करा था। ये चीज़ देख लो, ये कॉम्बिनेशन नहीं लेने हैं और सिंपल है, हिंदी में है, आप पढ़ लेना। हम करेंगे क्या, एक वीडियो बना के डाल देंगे जब फॉर्म इसके चल जाएंगे। फॉर्म की अगर हम बात करें तो इस नई वेबसाइट, नया पोर्टल जिसमें दिक्कत अभी भी आ रही है, तो इसमें नए पोर्टल पे तो नहीं भरे जाने के हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी ने पहले ही बोल दिया कि नए नए पोर्टल से नहीं भरवाएंगे। इस बार ये private form पुराने वाले पोर्टल पे ही भरे जाएंगे, ठीक है। तो ठीक है, फिर इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई सवाल, कोई डाउट, कोई क्वेरी होती है तो आप चैनल पे जाना और उसमें काउंटडाउन टाइमर चल रहा होगा कि भाई आठ आठ बजे हम पूरे लाइव सेशन करेंगे, तो आठ बजे लाइव सेशन ज्वाइन कर लेना, जो भी सवाल है वहाँ पे पूछ लेना, साथ के साथ आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो ठीक है, फिर इस वीडियो में इतना ही। private form के लिए तैयार रहो और बस इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।